खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
तो वोट के लिए कांग्रेस आज खोल सकती है अपने वादों का पिटारा। घोषणा पत्र अब से कुछ ही देर बाद इसकी घोषणा कर दी जाएगी। क्या रहेगा स्ट्रेटजी कांग्रेस की मोदी से मुकाबला करने के लिए, क्या है कांग्रेस की तैयारी, इस पर भी हमारी नजर रहेगी। और एक घंटे बाद कांग्रेस अपना घोषणा पत्र जारी करेगी। क्या मोदी के राष्ट्रवाद के मुद्दे से राहुल गांधी की ये कल्याणकारी योजनाएँ टक्कर ले पाएँगी? क्या ये न्याय योजना गेम चेंजर साबित होगी? 22 लाख सरकारी नौकरियों का वादा जो राहुल गांधी हर रैली के मंच से कर रहे हैं, क्या युवाओं को लुभा पाएगा 2019 के लिए? ये तमाम बड़े सवाल खड़े होते हैं, लेकिन हम आपको बता दें कि एक घंटे बाद कांग्रेस अपना घोषणा पत्र जारी करेंगे। सुमित अवस्थी हमारे सहयोगी हमसे जुड़ रहे हैं। सुमित, नरेंद्र मोदी ने एक टोन सेट कर दिया है 2019 के लिए। बालाकोट के बाद राष्ट्रवाद, हिंदू आतंक और चौकीदार के को लेकर पूरे देश को जोड़ लिया है। आपको लग रहा है कि ये जो कल्याणकारी योजनाओं की बात राहुल गांधी हर रैली के मंच से कर रहे हैं, वो 2019 में चुनावी लड़ाई खड़ी कर पाएगा कांग्रेस के लिए?
देखिए शोभना, क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन मैं सबसे पहले अपने दर्शकों को जो ABP News को इस वक्त देख रहे हैं उनको ये समझाना बहुत जरूरी है कि ये खास इंतजाम हमारे ग्राफिक्स टीम ने तैयार किए हैं सिर्फ आपके लिए। यहाँ पे आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि राहुल गांधी कौन से वादे करने वाले हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि ये जो पांच बड़े वादे हैं जो राहुल गांधी ने मैनिफेस्टो रिलीज होने के पहले ही अपनी विभिन्न रैलियों में, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में साफ कर दिए हैं कि राहुल गांधी किस तरीके से बेरोजगारी या फिर ऐसा कहें कि जो भुखमरी की स्थिति है देश में उससे निपटने की तैयारी कर रहे हैं। पहला बड़ा वादा उन्होंने न्याय योजना का किया, आपको याद होगा न्यूनतम आय योजना, जिसका शॉर्ट फॉर्म कांग्रेस पार्टी ने न्याय शब्द के तौर पर दिया है, यानी कि हर 20% गरीब जो हिंदुस्तान में है उनको बहत्तर हजार रुपए सालाना मिलेंगे, यानी छह हजार रुपए महीना देने की बात कांग्रेस पार्टी वादा कर चुकी है। दूसरा बड़ा वादा किया कि करीब 22 लाख सरकारी पद जो है, नौकरियां जो है वो खाली पड़ी हैं। राहुल गांधी ने टाइमलाइन दी है कि वो 31 मार्च 2020 तक, यानी अगले साल अगर सरकार आज बनती है तो अगले साल मार्च खत्म होने तक वो 22 लाख पदों को भर देंगे। बहुत बड़ी बात है, टाइमलाइन देकर राहुल गांधी बात कर रहे हैं। तीसरी बात, छोटे कारोबारियों को बहुत बड़ा उत्साह देने का काम कर रहे हैं राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी चाहती है कि 3 साल तक आप बिजनेस शुरू करिए, 3 साल तक कोई किसी परमिशन की जरूरत नहीं है। छोटे कारोबारियों को कारोबार की तरफ आने के लिए, उत्साहित करने के लिए ये स्कीम बहुत ही सकारात्मक तौर पर देखी जा सकती है। चौथी बड़ी बात जो कांग्रेस पार्टी बार-बार कहती रही, महिलाओं को 33% आरक्षण, ये 2004 में और 9 में भी यूपीए सरकार ने कहा, लेकिन नहीं कर पाए क्योंकि उस वक्त घटक जो दल थे यूपीए के, कांग्रेस के, वो नहीं तैयार हुए, लालू जैसे, मुलायम सिंह जैसे। पर यह वादा कांग्रेस पार्टी अभी भी इसको पीछे नहीं छोड़ रही है, यानी महिलाओं को एड्रेस करना चाहती है।
महिला, उन हिंदुस्तान की वो उनचास फीसदी लोग जो वोटिंग में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। और तीस, और ये सबसे आखिरी बात जो पांचवें नंबर पे इस, इस, इस ग्राफिक्स प्लेट पे दिखाई दे रही है, वो है किसानों की कर्ज माफी। यही किसानों की कर्ज माफी शोभना हमको याद होना चाहिए, तीन राज्यों में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में बीजेपी को हराकर कांग्रेस की सरकारें विधानसभा में बन पाई हैं। और अगर ये हो गया कर्ज माफी की बात, दो लाख रुपए तक का जितना कर्ज है किसानों का वो देश भर में अगर कांग्रेस पार्टी माफ करती है तो ये वाकई में किसानों को अपने साथ लाने के लिए बहुत बड़ी योजना है। इन तमाम परिस्थितियों में, इन तमाम परिस्थितियों में आप समझ सकते हैं आने वाले दिनों में किस हद किस हद तक चुनौती मिलने वाली है नरेंद्र मोदी को और भारतीय जनता पार्टी को। काउंटडाउन आप देख रहे हैं, मेरे पीछे इस वक्त काउंटडाउन चल रहा है, करीब छप्पन मिनट का वक्त बाकी है, छप्पन मिनट तीस सेकंड के आसपास जब कांग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो आने वाला है। वचन पत्र कांग्रेस पार्टी इसको बोल रही है, घोषणा पत्र नहीं बोल रही है। और ये कांग्रेस ने अपने तीनों राज्यों में भी इसको वचन पत्र ही कहा था। तो ये बहुत बड़ी बात है, कांग्रेस पार्टी इस बार बार हर वो तरीका अपनाना चाहती है जिसको लोक लुभावन के तौर पर भी कहा जाता है। सवाल ये खड़ा होता है कि ये लोक लुभावन घोषणाएं क्या हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था इसके लिए तैयार है? हम इन तमाम पहलुओं पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मेरे सहयोगी जैनेन्द्र जुड़ रहे हैं। जैनेन्द्र के पास पहले चलते हैं। जैनेन्द्र, आप कांग्रेस मुख्यालय में हैं, यहां भी ABP News के स्टूडियो में हमने लंबे चौड़े इंतजाम किए हैं। मैं पहले आपसे पूछना चाहता हूं, वहां क्या इंतजाम है जो आप 24 अकबर रोड पर देख पा रहे हैं कांग्रेस मुख्यालय पर?
देखिए, घोषणा पत्र तो तैयार हो ही चुका है और उसको जारी करने के लिए जो कार्यक्रम है उसकी तैयारी पूरी हो चुकी है। सामने मंच आपको नजर आ रहा होगा सुमित, राहुल गांधी की तस्वीर है और मंच पर सोनिया गांधी, मनमोहन सिंह आदि बड़े नेता, गुलाम नबी आजाद, मल्लिकार्जुन खड़गे आदि मौजूद रहेंगे। इसके अलावा कांग्रेस ने सभी सीडब्ल्यूसी सदस्यों को, प्रदेश अध्यक्षों को, मुख्यमंत्रियों को आमंत्रित किया है और कांग्रेस मुख्यालय पर भव्य तैयारियां की गई हैं मैनिफेस्टो जारी करने के लिए। और इस वक्त मेरे साथ मेरे वरिष्ठ सहयोगी आशीष कुमार सिंह और आदेश रावल मौजूद हैं और इनसे भी बात करते हैं। सर, 2014 के को अगर याद करें, उस वक्त लोकसभा चुनाव से पहले जो घोषणा पत्र जारी किया गया था और आज जिस तरह की तैयारी है, क्या फर्क आप देखते हैं? और इस बार घोषणा पत्र की जो बड़ी बातें सामने आई हैं, क्या ये कांग्रेस को जीत दिलाएगी?
देखिए, पलटवार है इस बार कांग्रेस की तरफ से। पिछली बार करप्शन का आरोप लगाया गया था कांग्रेस पार्टी पर बीजेपी द्वारा और बीजेपी को इसका बड़ा फायदा भी मिला था। अभी फोकस ये है कि जैसे जो नारा दिया गया है चौकीदार चोर है प्रधानमंत्री के लिए राहुल गांधी की तरफ से, फोकस ये दिखाना चाहती है कांग्रेस पार्टी कि भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए जो भी कारगर कदम होंगे वो कांग्रेस पार्टी उठाएगी और रोजगार, अनएम्प्लॉयमेंट को लेकर के कोर मुद्दों पर वापस लाना चाहती है। इस मैनिफेस्टो के जरिए स्टार्टअप्स, युवाओं को हायर एजुकेशन के राइट्स, हेल्थ के राइट्स, जीएसटी को लेकर के जो अनाउंसमेंट किया गया है कि एक समान टैक्स का इस मैनिफेस्टो के जरिए प्रावधान किया जाएगा। nyay scheme, देखिए सबसे बड़ा फर्क यह है कि गरीबी पर निर्णायक वार के नाम सर नाम से कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा ने कहा है कि गरीबी को मिटाने के लिए हम लोगों के अकाउंट तक बहत्तर हजार रुपए सालाना पहुंचाएंगे। इसके जरिए एक बड़ा संदेश कांग्रेस पार्टी ये देना चाहती है कि गरीबों की लड़ाई, आम आदमी की लड़ाई को लेकर के इस मैनिफेस्टो के जरिए आगे बढ़ेंगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों का समर्थन हासिल करने की कोशिश की जाएगी।
बिल्कुल, तो गरीबों को, युवाओं को, महिलाओं को टारगेट करने के लिए, उनको लुभाने के लिए तमाम वादे रहने वाले। आदेश रावल भी हमारे साथ हैं। आदेश, घोषणा पत्र की जो बड़ी बातें हैं, कई सारी बिंदु अब सार्वजनिक है, आप क्या सबसे अहम बिंदु देखते हैं इस घोषणा?
देखिए, न्याय का जो कंसेप्ट लेके आए हैं राहुल गांधी, खासतौर पर जब पिछली मीटिंग चल रही थी, लास्ट जो कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग हुई थी, उसमें इस बात पर चर्चा हुई कि इस न्याय को प्रेजेंट कैसे करें। किसी ने कहा कि छह हजार देंगे, बारह हजार देंगे या बहत्तर हजार देंगे। जब इस बात को लेकर चर्चा चल रही थी, यानी पार्टी का पूरा फोकस था, बताया गया था कि मैनिफेस्टो की तैयारियां हैं, उसके लिए कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बुलाई गई है, लेकिन फोकस किया गया किसके ऊपर, न्याय के ऊपर। और खासतौर पर प्रियंका गांधी ने कहा कि इसमें जो पैसे जाएंगे महिलाओं के खाते में जाने चाहिए। दूसरा जो मेन पॉइंट था कि क्या बोलें, छह हजार, बारह हजार या बहत्तर हजार, तो अहमद पटेल ने कहा था कि बहत्तर हजार रुपए की घोषणा कीजिए सालाना, जिसका इंपैक्ट जाएगा, क्योंकि एक राजनीतिक मूव थी। तो कहीं ना कहीं न्याय के जरिए कांग्रेस पार्टी इस चुनाव में जाना चाहती है। ये ये कह रहे हैं कि गेम चेंजर है, लेकिन ये वोट चेंजर के रूप में कांग्रेस पार्टी इसको देख रही है।
बिल्कुल, तो घोषणा पत्र जारी हो रहा है, लेकिन जो सबसे बड़ा बिंदु है न्याय, उसकी चर्चा हो रही है और सारी नजरें उसी को लेकर के हैं। हालांकि उसमें कितने पैसे मिलने हैं, क्या प्रावधान किया जाना है, इसको लेकर राहुल गांधी कह चुके हैं, तमाम भाषणों में भी वो बोल चुके हैं। इसके अलावा और कौन कौन सी बड़ी बातें होंगी, इसको लेकर के नजर है। और तकरीबन अब 45 मिनट का इंतजार है, 45 मिनट से 60 मिनट के अंदर राहुल गांधी इसी मंच से घोषणा पत्र जारी करेंगे। Over to you Sumit.
Thank you Janendra. और आपके पीछे जो कांग्रेस सेवा दल के कार्यकर्ता हैं वो जिस तरीके से कैमरे में आने की कोशिश कर रहे थे, वो जाने अनजाने में जनेन्द्र का हाथ उनको उनके चेहरे पे लगते लगते बचा है। लेकिन इन सब के बीच में ये बताना बहुत जरूरी है कि इस वक्त कांग्रेस पार्टी विपक्ष में है और विपक्ष में रह के वादे करना और सरकार की खामियां गिनाना बहुत आसान होता है, और सत्ता पक्ष में रहते हुए अपने वादे करना और उन वादों को पूरा करने की बात करना उतना ही चुनौतीपूर्ण। 2014 में कांग्रेस ने बहुत से वादे किए थे घोषणा पत्र में, लेकिन जनता को कोई उससे उम्मीद नहीं जगी और कांग्रेस को 204 से घटाकर 44 पर भेज दिया था। शोभना के पास लिए चलता हूं। शोभना के साथ कुछ हमारे साथ एक्सपर्ट्स भी मौजूद हैं, कुछ सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं। शोभना, मैं चाहूंगा कि इसी के साथ आप चर्चा की शुरुआत करें। अपने साथ जो मेहमान हैं, क्या कांग्रेस पार्टी के लिए इस बार वादे करना ज्यादा आसान है क्योंकि आप सत्ता में नहीं हैं?
बिल्कुल सुमित, और जो राष्ट्रवाद का शोर खड़ा हो गया है, जो मोदी ने खड़ा कर दिया है, और हिंदू आतंकवाद का जो शोर खड़ा कर दिया है, क्या उसके बीच में ये जो जितनी योजनाएं हैं इनका शोर वोटर तक पहुंच पाएगा या सब शांत हो जाएगा उस राष्ट्रवाद के शोर में? हमारे साथ एक बड़ा पैनल जुड़ा हुआ है। प्रदीप सिंह जी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, अभय दुबे जी भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, यूसुफ अंसारी सीनियर जर्नलिस्ट हैं। प्रदीप सिंह, आपसे मैं शुरुआत कर लेती हूं। मैं लगातार ये बात कह रही हूं कि राष्ट्रवाद का जो शोर खड़ा हो गया है, आपको लग रहा है ये जो कल्याणकारी योजनाएं हैं ये मोदी और राहुल के बीच लड़ाई खड़ी कर पाएंगी?
देखिए शोभना जी, एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि कांग्रेस पिछले सत्तर सालों से और पिछले आठ दस सालों को छोड़ दें तो उससे पहले तक जो है समाज का जो वंचित वर्ग है उसकी पार्टी थी। वो वर्ग कांग्रेस के साथ था। 2014 में उस वर्ग को नरेंद्र मोदी अपने साथ ले गए और 2017 के उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के नतीजे भी बताते हैं कि वो वर्ग जो 17 में आया था मोदी के साथ, भाजपा के साथ, वो बीजेपी के साथ है। कांग्रेस की सारी ये सारी घोषणाएं, ये रोजगार की बात, किसानों की कर्ज माफी की बात, सारी कोशिश उस वंचित वर्ग को फिर से कांग्रेस से जोड़ने की है।
जी।
तो अब जब वोटर वोट देने जाएगा तो उसके सामने दो तीन बातें होंगी। एक, मोदी सरकार ने जब चुनाव में आए थे 2014 में तो जो वायदे किए थे उनमें से कितने पूरे किए, उन पर उन परफॉर्मेंस उनकी पांच साल में कैसी रही। दूसरी चीज वो देखेगा कि उससे पहले जब कांग्रेस का राज था और आज पांच साल से मोदी सरकार है, तो दोनों का तुलनात्मक अध्ययन करेगा, देखेगा कि किसने बेहतर काम किया।
ठीक है,
तीसरी बात वो देखेगा कि क्या मोदी सरकार का काम इतना अच्छा है कि फिर लाया जाए या इतना खराब है कि किसी भी हालत में उसको हटा देना चाहिए।
ठीक है,
अगर उनका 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 मन ये बनता है कि नहीं, सरकार को हटा देना चाहिए, तब इन घोषणाओं का असर होगा। अगर वोटर को लगता है कि नहीं, हटाने की जरूरत नहीं है, इस सरकार को एक मौका और देना चाहिए, तो इन घोषणाओं का बहुत ज्यादा असर नहीं पड़ेगा।
ठीक है। अभय दुबे जी, जैसा कि प्रदीप जी भी कह रहे हैं, जिस तरीके का शोर मोदी ने खड़ा कर दिया है, मेरा फिर आपसे भी वही सवाल है।
जी।
राहुल गांधी गरीबों की बात कर रहे हैं, राहुल गांधी किसानों की बात कर रहे हैं, महिलाओं की बात कर रहे हैं और युवाओं की बात कर रहे हैं। ऐसे में घर में घुस के मारूंगा और जिस तरीके के नारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी रैलियों से दे रहे हैं, राहुल गांधी क्या ये प्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे अपने इस घोषणा पत्र के जरिए से कि कांग्रेस पार्टी आम आदमी की पार्टी है और हम आपके साथ खड़े हैं?
देखिए, कांग्रेस की रणनीति बिल्कुल स्पष्ट है मेरी समझ में, और वो कटिबद्ध होकर उस रणनीति पे काम भी कर रहे हैं।
हम्म।
उनकी पूरी कोशिश है कि जो चुनावी बहस है, चुनावी विमर्श है, वो राष्ट्रवाद के मुकाम से हटकर विकास के मुकाम पर आए। और अगर वो इस तरह का वायदा करते हैं कि हम बेरोजगारों को रोजगार देंगे, तो उसी उस इस वायदे में ही निहित है कि भाई पिछली सरकार ने बेरोजगारों को रोजगार नहीं दिया। अगर वो कहते हैं हम किसानों की कर्ज माफी करेंगे, तो इस वायदे में ही निहित है कि पिछली सरकार किसानों की देखभाल करने में नाकाम रही।
हम्म।
अगर वो कहते हैं कि हम बहत्तर हजार रुपए सालाना देंगे, तो इस वादे में ही ये आलोचना निहित है, ये अंतर्निहित है आलोचना। ये सरकार ने जो दो हजार रुपए का वायदा किया है वो हमारे इस वायदे के के मुकाबले कुछ भी नहीं है।
हम्म हम्म
तो ये तो पूरा का पूरा उनका फोकस इसी इसी के ऊपर है कि वो जनता के बीच में अपने वायदे लेकर जाएं। वो उस जमीन पर मोदी से मुकाबला नहीं कर सकते जो राष्ट्रवाद की जमीन है, जो पाकिस्तान विरोधी उग्र राष्ट्रवाद की जमीन है, जिसमें घुस घुस के मारेंगे वगैरह इस प्रकार की बातें हो रही हैं।
हम्म
और जहां तक मेरी जानकारी है और जो मुझे कुछ कुछ थोड़ा बहुत अपने मित्रों से जो कि क्षेत्र में फैले हुए हैं सुनने को मिला है, ये बहत्तर हजार रुपए वाली योजना है, इसका जमीन पर थोड़ा बहुत असर होना शुरू हुआ है।
हम्म हम्म
लोग इसके बारे में चर्चा करने लगे हैं क्योंकि एक एक परिवार इसके पास आमदनी का कोई नियमित स्रोत नहीं है, अगर उसको उसके कान में कोई फुसफुसा कहता है कि आपको छह हजार रुपए महीने मिल सकते हैं, तो वो सोचना तो शुरू कर ही सकता है उसके ऊपर।
हम्म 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 गेम चेंजर आप इसको मानते हैं?
हाँ, नहीं नहीं, मैं मैं ये नहीं कह रहा हूं, देखिए मैं ये नहीं कह रहा मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई स्कीम गेम चेंजर हो जाएगी और लोग कतार बांध कर कांग्रेस को वोट देना शुरू कर देंगे।
मतलब अभय दुबे ये कह रहे हैं कि ये गेम चेंजर साबित होगा कांग्रेस के लिए। हम्म हम्म
ये चुनावी विमर्श की शुरुआत है।
हम्म
ये दोनों तरफ से एक दूसरे के होड़ में की जाने वाली दावेदारियां हैं और इन दावेदारियों में कौन आगे निकलता है, किसकी बात पर जनता यकीन करती है, ये बहुत सारे स्थानीय कारकों पर भी निर्भर करता है।
हम्म ठीक है,
जहां पर कांग्रेस के मजबूत गठजोड़ हैं वहां पर ये वायदे ज्यादा काम करेंगे, जहां कांग्रेस बहुत कमजोर है वहां ये वायदे ना के बराबर काम करेंगे।
ठीक है, हम्म
ये देखने की बात है।
चलिए ठीक है। यूसुफ अंसारी, आपका मैं रुख करना चाहूंगी। 2008 में कर्ज माफी किसानों की की गई, 2009 में उसका फायदा भी कांग्रेस ने भरपूर उठाया, लेकिन अगर हम मैनिफेस्टो की बात करें कांग्रेस की, तो चाहे 2009 का चाहे 2014 का, 60 से पैंसठ फीसदी मुद्दे बिल्कुल सेम थे, कोई नयापन नहीं था। इस बार के मैनिफेस्टो में आपको लग रहा है कि बहुत नयापन देखने को मिल रहा है, अगर वो सारी योजनाएं आ जाती हैं जो रैलियों में राहुल गांधी बोल रहे हैं?
देखिए, जहाँ तक नएपन की बात है तो जो कांग्रेस एड्रेस करने की कोशिश कर रही है लेकिन ढंग से कर नहीं पा रही है, ये जो न्याय का जो एक कॉन्सेप्ट है ये एक बड़ा कॉन्सेप्ट है।
हम्म
2014 में मोदी जी ने एक नारा दिया था, सबका साथ सबका विकास, लेकिन पाँच साल के जो तजुर्बा है वो ये बताता है कि सबका साथ सबका विकास नहीं हुआ है और कहीं ना कहीं समाज के बहुत सारे वर्ग हैं जो अपने आप को इग्नोर्ड फील करते हैं, उन्हें लगता है कि साहब उन्हें मेन स्ट्रीम से अलग किया जा रहा है, उसके अंदर मुस्लिम समुदाय भी है, उसके अंदर दलित समुदाय भी है।
हम्म
तो कांग्रेस ने जो नारा दिया उसे सिर्फ आर्थिक आधार पर न्याय की बात नहीं करनी चाहिए, बल्कि उससे आगे की बात ये होनी हो सकती है कि ए, समाज के हर वर्ग के साथ इंसाफ होगा और इंसाफ की ज़रूरत महसूस की जा रही है और न्याय होगा, न्याय की ज़रूरत महसूस की जा रही है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो ये कांग्रेस ने बड़ा दांव खेला है और गेम चेंजर हो सकता है कि नहीं हो सकता ये तो चुनावी नतीजे बताएंगे। लेकिन कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी की एक खास बात यह है कि वो बार बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने पाले में खींच के ला रहे हैं। नरेंद्र मोदी बार बार चुनाव को ले जा रहे हैं राष्ट्रवाद के नाम पर, पाकिस्तान विरोध के नाम पर, मुस्लिम विरोध के नाम पर। कल तो उन्होंने सीधा सीधे एक धार्मिक कार्ड खेला है। तो उसकी ये कहने कि जहां 2014 में राहुल गांधी नरेंद्र मोदी के सामने एकदम असहाय नजर आ रहे थे, उनके पास कोई रणनीति नहीं थी और वो लड़ते हुए दिख ही नहीं रहे थे। लेकिन यहाँ अगर हम बात करें गुजरात विधानसभा चुनाव के बाद से वो लगातार लड़ रहे हैं और लड़ते हुए नजर आ रहे हैं, उनकी इमेज एक फाइटर की इमेज बनी है।
ठीक है। और उनकी ये रणनीति कहीं ना कहीं जो आक्रामक होने की जो रणनीति है वो कामयाब भी हुई है।
जी, मोदी बार बार जो भाग रहे हैं, जो जो बुनियादी मुद्दों से मोदी भाग रहे हैं, राहुल गांधी मजबूर कर रहे हैं कि साहब उन मुद्दों पर मोदी बात करें, लेकिन अभी तक मोदी जी की तरफ से उन तमाम मुद्दों पर कोई बात नहीं आई है।
हम्म हम्म
जो सरकार के उनके पांच बड़े फैसले की अगर हम बात करें, उनको मुद्दा नहीं बनाया मोदी जी ने।
ठीक है, ठीक है सुमित अवस्थी, ठीक है सुमित, ठीक है सुमित अवस्थी, आप तमाम एक्सपर्ट्स को सुन रहे हैं, आपने सबकी राय सुनी। मेरा सवाल आपसे यह है कि क्या इन मुद्दों के अलावा, ये जो कल्याणकारी योजनाएं हैं, इन मुद्दों के अलावा आपको लगता है कि आतंकवाद के ऊपर कांग्रेस कुछ बोलेगी? जिन भ्रष्टाचार की बात रैलियों से राहुल गांधी कर रहे हैं, रफाल रफाल, क्या भ्रष्टाचार मुक्त भारत जो बीजेपी का नारा था उस लाइन पर कुछ हो सकता है घोषणा पत्र में?
बिल्कुल होना चाहिए शोभना, इसमें कोई शक शुबा नहीं है, इसमें बिल्कुल बोलना चाहिए शोभना, क्योंकि आतंकवाद के मुद्दे पर देश पूरी तरीके से इस वक्त जागृत है। अगर उस पर कांग्रेस पार्टी कुछ नहीं बोलेगी तो उससे और बड़े सवाल पूछे जाएंगे। तो भले ही पाकिस्तान को मुंहतोड़ जवाब दिया जाए, यही एक, एक सरकारी सी लाइन रहे, लेकिन रहेगी जरूर, आतंकवाद के मामले पर भी रहेगी और बाकी मुद्दों पर भी रहेगी जिसको लेकर पब्लिक डिस्कोर्स सुनना चाहती है, क्योंकि राहुल गांधी इस वक्त फ्रंट फुट पर आकर बैटिंग कर रहे हैं। और हमको ये समझना होगा कि जब राहुल गांधी बहुत तेजी से बीजेपी को उनकी लोक लुभावन योजनाओं को लेकर चुनौती देना चाहते हैं तो वो ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे उनके ऊपर कोई क्वेश्चंस खड़े हों। दस बड़ी बातें जो हमको ध्यान में रखनी चाहिए। कांग्रेस ने अपने वचन पत्र के आने के पहले ही अपने वादों का पिटारा खोल दिया है। जैसा कि मैं पहले कह रहा था कि जब आप विपक्ष में होते हैं तो वादे करने बहुत आसान होते हैं। सत्ता पक्ष में रहकर कांग्रेस ने वादे किए थे चौदह में, लेकिन जनता ने नहीं माने थे और वो वादे ऑलमोस्ट वैसे ही वैसे ही बीजेपी ने किए थे और बीजेपी की सरकार आ गई थी कांग्रेस को हराकर 2014 में, जो कि बहुत बड़ी अपने दम पर सरकार बनी थी। क्या वो वादे हैं? दस बड़े वादे यहाँ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, लेकिन डिटेल में आपको बताऊंगा। छोटे से इंतजार के बाद तुरंत लौट कर आ रहे हैं। ABP News पर यह बड़ा कवरेज कांग्रेस घोषणा पत्र से जुड़ा हुआ लगातार जारी है। और जैसा कि पहले मैंने कहा था कि ब्रेक के बाद वो 10 बड़े वादे दिखाऊंगा जो राहुल गांधी पहले ही कर चुके हैं, इसलिए वचन पत्र या घोषणा पत्र का बहुत ज्यादा इंतजार में और क्या क्या चीजें होंगी उस पर भी हम कंटेम्पलेशन करते रहेंगे। लेकिन कांग्रेस के वादों का पिटारा पहली बड़ी बात जो कहती है nyay scheme, जिसको लेकर बार बार कहा जा रहा है, हर गरीब परिवार जो कि बीस फीसदी के आसपास है उनको बहत्तर हजार रुपए, ये फिगर को ठीक करना है, सत्तर नहीं बहत्तर हजार होगा। दूसरा, किसानों की दो लाख रुपए की कर्ज माफी की बात की गई है, ये भी बड़ी बात है। दो लाख तक का कर्ज किसानों का देश भर में जो है उसको माफ करने की बात कांग्रेस पार्टी कर रही है। तीसरा, बाईस लाख सरकारी पदों पर नौकरी, जो बाईस लाख सरकारी पद खाली पड़े हैं उनको नौकरियों से भर दिया जाएगा इकतीस मार्च दो हज़ार बीस तक, ये वादा किया डेडलाइन देकर। तैंतीस फीसदी महिला आरक्षण का चौथा बड़ा वादा जो कांग्रेस पार्टी बीते मेरे ख्याल से तीन चुनाव से करती आ रही है। पांचवा, जीएसटी को लेकर लगातार मोदी सरकार को घेरा है कांग्रेस पार्टी ने, और अब कांग्रेस ये कह रही है कि जीएसटी के जो अधिकतम लिमिट है वो हम अठारह फीसदी पर फिक्स कर देंगे। अभी भी कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको अठारह फ़ीसदी से ज्यादा जिस पर टैक्स देना पड़ता है। छठी बड़ी बात, बिजनेस के लिए तीन साल तक टैक्स में छूट, यानी कोई छोटा व्यापारी अपना काम शुरू करना चाहता है तो उसको किसी तरह की इजाजत, परमिशन या लाइसेंस नहीं लेना पड़ेगा, तीन साल तक काम कर सकता है। सातवां बड़ा बात वादा करते हैं, शिक्षा पर जीडीपी का छह फीसदी खर्च किया जाएगा। और ये इल्जाम है नरेंद्र मोदी सरकार पर कि शिक्षा का बजट लगातार कम हुआ है बीती सरकार के, इस वर्तमान सरकार के दौरान, इसीलिए छह फीसदी पर फिक्स करने की बात कांग्रेस पार्टी कर सकती है। आठवीं बात, अर्धसैनिक बलों को सेना की तरह शहीदों का दर्जा। आपको हुआ पता होगा पुलवामा कांड के बाद जिस तरीके से शहीदों की शहादत हुई, वहां पर जवानों की शहादत हुई, उस चीज को लेकर भी कांग्रेस पार्टी बार बार कहती रही कि क्योंकि उनको सैनिकों का दर्जा नहीं है, भारतीय सेना के बराबर नहीं है, उनको शहीदों का दर्जा नहीं मिल पाता, वो देने की जरूरत है। शहरी क्षेत्रों में सौ दिन का रोजगार की बात कांग्रेस पार्टी कर रही है। ये वादा 2004 में भी था, 9 में भी था, पूरा नहीं कर पाई थी कांग्रेस पार्टी, 40 या 46 दिन का ही दे पाई थी। दसवीं बात, धान और गेहूं का समर्थन मूल्य बढ़ाएंगे, ये बड़ी बात कर रही है। और ये धान और गेहूं का जो समर्थन मूल्य है ये अगर बढ़ता है तो वाकई में किसानों के लिए किसानों के लिए बहुत कुछ करने वाली बात होगी। तो किसानों के लिए बात है, युवाओं के लिए बात है, शिक्षा की बात है, इसमें स्वास्थ्य सेक्टर छूट रहा है जो कि राइट टू हेल्थ की बात भी कर रहे हैं। एक और बहुत बड़ा वादा है, एक और बहुत चौंकाने वाली बात है कांग्रेस पार्टी के जो घोषणा पत्र में हो सकती है, लेकिन उसका पर्दा उठेगा इस छोटे से ब्रेक के बाद। बने रहिए हमारे साथ, तुरंत लौट कर आ रहे ABP News पर बड़ी कवरेज लगातार जारी है।